जय धन्वंतरी। आज का यह वीडियो स्रोतस के सामान्य परिचय के पर आधारित है। आप सब जानते हैं कि srotas vigyan है वह रचना शारीर, क्रिया शारीर तथा rog vigyan एवं vikriti vigyan तीनों सब्जेक्ट के लिए उपयोगी है, इसलिए इस टॉपिक को समझना तथा याद रखना आवश्यक है। मेरा यह वीडियो आपको srotas vigyan को समझने के लिए हेल्पफुल रहेगा। स्रोतोवृद्धि के लक्षण को याद करने की टिप्स मैंने अलग से वीडियो में बताई है। तो आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक स्रोतस। सबसे पहले देखते हैं निरुक्ति। चरक सूत्रस्थान 30 में स्रोतस की निरुक्ति बताते हुए कहा है कि श्रवणात् स्रोतांसी, अर्थात जिससे श्रवण होता है वह स्रोतस है। अब यहाँ पर किसका श्रवण होता है और कहाँ पर श्रवण होता है यह चरक ने क्लेरिफाई नहीं किया है। चक्रपाणि ने अपनी टीका में इसको क्लेरिफाई करते हुए कहा है कि पोषक तत्वों का रसादि धातुओं में श्रवण होता है। अब देखते हैं परिभाषा। सुश्रुत शारीर स्थान में स्रोतस की परिभाषा बताते हुए कहा है कि मूलात् खादांतरम देहे प्रसृतम तत्वभि वाह्यत स्रोतस तदिति विज्ञेयम शिराधमनी वर्जितम। कहने का मतलब यह है कि हृदयादि मूल से आकाश महाभूत की प्रधानता वाले अवकाशयुक्त दृश्य या अदृश्य अवयव जो दोष, धातु, मल, जल, अन्न आदि का श्रवण करते हैं वह स्रोतस है, परंतु शिरा या धमनी स्रोतस नहीं है। मतलब कि श्रवण है वह दृश्य या अदृश्य रचना में से होता है, जिसमें सिर्फ रक्त का वहन करने वाली शिरा धमनी ही नहीं, परंतु दोष, धातु, मल, जल, अन्न आदि का वहन करने वाली रचना का भी समावेश होता है। अर्थात स्रोतस में शिरा धमनी का समावेश होता है, लेकिन सिर्फ शिरा धमनी ही स्रोतस नहीं है। देखते हैं स्रोतस के पर्याय। स्रोतस शब्द के अनेक पर्यायवाची शब्द शास्त्र में वर्णित है, जैसे कि स्रोतस, शिरा, धमनी, रसायनी, नाड़ी, पंथन, संवृता संवृत मार्ग इत्यादि। आगे देखते हैं स्रोतस का स्वरूप। स्रोतस का स्वरूप बताते हुए चरक विमान स्थान में कहा है कि स्वधातु समवर्णानि वृतस्थूलानि अणूनि च स्रोतांसि दीर्घाण्याकृत्या प्रतान सदृशानि च। इसको समझते हैं। स्रोतस है वह स्वधातु समवर्णानि, अर्थात भीतर वहन हो रही धातु के वर्ण के समान वर्ण वाले होते हैं। वृत्त अर्थात नलिकाकार होते हैं। स्थूलान्यणुनि अर्थात कोई कोई मोटे होते हैं तो कोई कोई पतले होते हैं। दीर्घाणी अर्थात लंबे होते हैं और प्रतान सदृशानि अर्थात शाखा और प्रशाखाओं के समान स्रोतस भी संपूर्ण शरीर में व्याप्त होते हैं। आगे देखते हैं संख्या।
पुरुष के शरीर में जितने भी मूर्तिमान भाव विशेष है, उतने ही स्रोतस है। ऐसा बताते हुए किसी किसी विद्वान ने स्रोतस की अधिकता के कारण स्रोतस की संख्या असंख्य बताई है। अब देखते हैं स्रोतस के प्रकार। आचार्य चरक, सुश्रुत एवं वाग्भट के मतानुसार स्रोतस के भेदों में अंतर है। सबसे पहले देखते हैं आचार्य वाग्भट के अनुसार स्रोतस के प्रकार। आचार्य वाग्भट ने स्रोतस को मुख्यतः दो भाग में विभाजित किया है। पहला है दृश्य स्रोतस, यह शरीर के बाह्य स्रोतस है, और दूसरा है अदृश्य स्रोतस, यह शरीर के आभ्यंतर स्रोतस है। दृश्य स्रोतस में पुरुषों में इसकी संख्या नौ बताई है। दो कान, दो नेत्र, दो नासिका, एक मुख, एक गुदा और एक महन मिलाकर पुरुषों में नौ अदृश्य स्रोतस होते हैं। और स्त्रियों में उपरोक्त नौ तथा दो स्तन एवं एक योनि मिलाकर दृश्य स्रोतस की संख्या बारह बताई है। अदृश्य स्रोतस तेरह है, जिसमें है एक प्राणवह, एक अन्नवह, एक उदकवह, सात धातुवह और तीन मलवह स्रोतस। आचार्य चरक ने स्रोतस के भेद बताते हुए आचार्य वाग्भट के केवल अदृश्य तेरह स्रोतस का ही उल्लेख किया है। अर्थात आचार्य चरक के मतानुसार स्रोतस के प्रकार तेरह है, जिसमें है एक प्राणवह स्रोतस, एक अन्नवह स्रोतस, एक उदकवह स्रोतस, सात धातुवह स्रोतस और तीन मलवह स्रोतस। आचार्य सुश्रुत ने शल्य विज्ञान की दृष्टि से उपयोगी ग्यारह स्रोतस का वर्णन किया है और प्रत्येक स्रोतस की संख्या दो बताई है, जिसमें पहला है प्राणवह स्रोतस, फिर उदकवह स्रोतस, बाद में अन्नवह स्रोतस, आगे रसवह स्रोतस, रक्तवह स्रोतस, मांसवह स्रोतस, मेदवह स्रोतस, मूत्रवह स्रोतस, पुरीषवह स्रोतस, शुक्रवह स्रोतस और आर्तवह स्रोतस। इस प्रकार आचार्य सुश्रुत ने स्रोतस के ग्यारह प्रकार बताए हैं। अब देखते हैं स्रोतोदुष्टि के सामान्य लक्षण। चरक विमान स्थान में स्रोतोदुष्टि के सामान्य लक्षण बताते हुए कहा है कि अति प्रवृत्ति संगो वा स्थिराणाम ग्रंथयो अपि वा विमार्गगमनम चापि स्रोतसाम दुष्टि लक्षणम। अर्थात स्रोतोदुष्टि के चार लक्षण हैं। पहला है अति प्रवृत्ति। स्रोतस में वहन हो रही धातुओं का अधिक मात्रा में निकलना, इसको अति प्रवृत्ति कहते हैं, जो कि अतिसार, प्रवाहिका, प्रमेह आदि में होता है। दूसरा है संग। यह क्रियात्मक अवरोध है जो धातुओं के एक स्थान पर रुक जाने से होता है, जैसे कि आना, आधमान, विबंध, श्वास, जलोदर आदि में होता है। तीसरा है शिरा ग्रंथि। यह रचनात्मक अवरोध है, जैसे कि अर्श रोग में होता है। और चौथा है विमार्गगमन।
जिसमें प्रतिलोम या अन्य मार्ग से धातुओं का गमन होता है, जैसे कि रक्तपित्त, शाखाश्रित कामला आदि रोगों में होता है। तो यह चार स्रोतोदुष्टि के सामान्य लक्षण है। जानते हैं स्रोतो मूल के बारे में। आचार्य चरक और सुश्रुत दोनों के मतानुसार स्रोतो मूल में थोड़ा अंतर है। पहले देखते हैं प्राणव स्रोतस। प्राणव स्रोतस का मूल आचार्य चरक ने हृदय और महास्रोत तथा आचार्य सुश्रुत ने हृदय और रसवाही धमनियों को बताया है। यहाँ पर रसवाही धमनियों से न्यूट्रिएंट ट्रांसपोर्ट करने वाली वेसल्स, चैनल्स या फिर आर्टरीज की ब्रांचेस सभी का समावेश हो जाता है। दूसरा देखते हैं उदकव स्रोतस, जिनका मूल दोनों ने ही तालु और क्लोम बताया है। तालु से पेलेट लिया जाता है और क्लोम है वह एक कॉन्ट्रावर्शियल ऑर्गन है। इसे pharynx, lungs, pancreas, gall bladder या फिर वाटर रेगुलेटिंग सेंटर जो कि ब्रेन में है उसके साथ कंपेयर कर सकते हैं। तीसरा है अन्नवह स्रोतस, जिसका मूल आचार्य चरक ने आमाशय और वाम पार्श्व बताया है तथा सुश्रुत ने आमाशय के साथ अन्नवाही धमनियों को मूल बताया है। आमाशय से हम स्टमक ले सकते हैं, वाम पार्श्व से left lateral side of abdomen जिसमें स्टमक या इसोफेगस दोनों आ जाते हैं और अन्नवाही धमनियों से न्यूट्रिएंट ट्रांसपोर्ट करने वाली वेसल्स का समावेश होता है। आगे देखते हैं मूत्रवह स्रोतस। मूत्रवह स्रोतस का मूल आचार्य चरक ने बस्ती और वंक्षण बताया है तथा आचार्य सुश्रुत ने बस्ती और मेढ्र बताया है। बस्ती से यूरिनरी ब्लेडर है और वंक्षण से यूरेटर्स ले सकते हैं और मेढ्र है वह पेनिस है। आगे देखते हैं पुरीषवह स्रोतस का मूल आचार्य चरक ने पक्वाशय तथा स्थूल गुद बताया है और आचार्य सुश्रुत ने पक्वाशय और गुदा बताया है। पक्वाशय मतलब लार्ज इंटेस्टाइन, स्थूल गुद में रेक्टम और एनस दोनों आ जाते हैं, जबकि गुदा में सिर्फ एनस आता है। आगे देखते हैं स्वेदवह स्रोतस, जिसका वर्णन आचार्य सुश्रुत ने नहीं किया है, वह मैंने पीछे बताया है। और आचार्य चरक ने मेद और लोमकूप है वह स्रोतमूल बताया है। मेद से फैट टिश्यू लिया जाता है और लोमकूप से हेयर फॉलिकल्स स्किन में जो रहते हैं वह लिए जाते हैं। आगे देखते हैं आर्तव स्रोतस। आर्तव स्रोतस का वर्णन आचार्य चरक ने नहीं किया है और आचार्य सुश्रुत ने आर्तव स्रोतस का मूल गर्भाशय तथा आर्तव धमनियां बताई है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आचार्य चरक ने जो भी स्रोत मूल बताए हैं उसमें कहीं धमनियां नहीं आई है, जबकि आचार्य सुश्रुत ने धमनियों का वर्णन ज़्यादा किया है, जैसे कि प्राणव स्रोतस में रसवाही धमनी, अन्नव स्रोतस में अन्नवाही धमनी और आर्तव स्रोतस में आर्तवाही धमनी। तो याद रखने वाला है ये पॉइंट एमसीक्यू के लिए इम्पोर्टेंट है। जब धमनियाँ वर्ड आएगा तब वह स्रोतमूल सुश्रुत का ही होगा, आचार्य चरक का नहीं होगा। आगे बाकी के देखते हैं।
अब देखते हैं सात धातुओं के स्रोतमूल। पहले देखते हैं रसव स्रोतस। रसव स्रोतस का मूल आचार्य चरक ने हृदय तथा दस धमनियां बताया है और आचार्य सुश्रुत ने हृदय और रसवाही धमनियों को बताया है। रक्तव स्रोतस आचार्य चरक और आचार्य सुश्रुत दोनों ने ही यकृत और प्लीहा रक्तव स्रोतस का मूल बताया है। यकृत से लीवर ये ले सकते हैं और प्लीहा से स्प्लीन ले सकते हैं। आचार्य सुश्रुत ने रक्तवह धमनियां एक अलग से बताया जिसका मतलब आर्टरीज और वेन है। आगे देखते हैं मांसव स्रोतस, जिसका मूल आचार्य चरक ने स्नायु और त्वक बताया है तथा आचार्य सुश्रुत ने स्नायु, त्वक और रक्तवह धमनियां बताया है। यहाँ से स्नायु का मतलब लिगामेंट या टेंडन्स है और त्वक से स्किन को ले सकते हैं। आगे देखते हैं मेदव स्रोतस का मूल आचार्य चरक ने वृक्क तथा वपावहन बताया है तथा आचार्य सुश्रुत ने वृक्क और कटी बताया है। यहाँ से, यहाँ पर वृक्क से किडनी ले सकते हैं और वपावहन से पेरिटोनियम ले सकते हैं तथा कटी है वह पेल्विक रीजन को कहा जाता है। आगे देखते हैं अस्थिव स्रोतस का मूल आचार्य चरक ने मेद और जघन बताया है तथा आचार्य सुश्रुत ने अस्थिव स्रोतस का वर्णन ही नहीं किया है। मेद से फैट टिश्यू ले सकते हैं और जघन से हिप बोन्स ले सकते हैं। मज्जाव स्रोतस का मूल आचार्य चरक ने अस्थि और संधि बताया है, आचार्य सुश्रुत ने इसका वर्णन नहीं किया है। अस्थि से बोन्स और संधि से जॉइंट्स को ले सकते हैं। शुक्रव स्रोतस का मूल आचार्य चरक ने वृषण और शेफ बताया है तथा आचार्य सुश्रुत ने वृषण और स्तन बताया है। वृषण से टेस्टिस ले सकते हैं, शेफ का मतलब पेनिस है और स्तन से ब्रेस्ट को ले सकते हैं। यहाँ पर भी आप देखोगे तो आचार्य सुश्रुत ने रसवाही धमनी, रक्तवाही धमनी का वर्णन रसव, रक्तवह और मांसव स्रोतस में किया है। धमनियों का वर्ड आचार्य सुश्रुत ने काफ़ी जगह पर किया है, लेकिन आचार्य सुश्रुत ने सिर्फ दस धमनियां में जो रसव स्रोतस का मूल है वहाँ एक जगह ही दस धमनियों के रूप में धमनियां वर्ड का यूज़ किया है, बाकी और कोई जगह धमनियों का वर्ड, धमनियों वर्ड का यूज़ नहीं किया है। यह आप एमसीक्यू के लिए याद रख सकते हो। तो यह था स्रोतस का सामान्य परिचय। आपको यह वीडियो कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं ताकि आपके सजेशन को मैं ध्यान में रख सकूं। अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें तथा मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.